हलो फ्रेंड्स मैं डॉक्टर इर्फान शेक, कंसल्टन यूरोलोजिस और एंड्रोलोजिस इन यूरोलाइफ स्टोन इन मेंस क्लिनिक पुने हम कॉमन तरीके से यह जानते हैं कि किड्नी स्टोन का पेर बहुत जादा रहता है तो आज यही टॉपिक पे हम लोग सबसे इंपॉर्डन सवाल जो हर एक के दिमाग में है उसका अंसर खोजने की कोशिश करेंगी क्या किड्नी स्टोन के लिए सच में ट्रीटमेंट की जरुवत है जबी भी कोई पेशन्ट मेरे पास आता है किड्नी स्टोन का डाग्नोसिस लेकर उसका अल्डरसाउंड लेकर तो सबसे पहले उसका यही सवाल रहता है कि सर क्या इसके लिए औपरेशन का जरुवत है या नहीं है जैसे हर कोई चाहता है कि operation ना हो बगएर operation की treatment हो जाए तो मैं पहले यह बोलना चाहता हूँ कि most of the stones का treatment के लिए operation की ज़रुवत नहीं होती है जैसे kidney stone का location अगर kidney से आने वाली जो pipe है उसमें बहुत नीचे है kidney stone की size बहुत छोटी है जैसे 5-6 mm उसकी size है और kidney stone की वज़े से कुछ complications नहीं हो रहा है तो most of the kidney stone जैसे मैं बोल सकता हूँ कि 70-80% of the stones जो naturally या बगएर कोई treatment के निकल जाते है बाकी patients के लिए treatment की ज़रुवत होती है तो इसी बारे में हम लोग देखेंगे कौन से patients में kidney stone के लिए operation का ज़रुवत है सबसे पहला है kidney stones जो बहुत ही size में बड़े है अगर उसका location favorable नहीं है तो उनके लिए operation का ज़रुवत होता है अगर stone kidney में है उसकी size 8-10 mm से ज़्यादा है तो बहुत ज़्यादा chances हो जाते हैं कि आपको उसके लिए operation या कोई न कोई form का treatment की ज़रुवत है अगर आपकी stone ureter में है और 6-7 mm से उसकी size ज़्यादा है तो आपको operation की ज़रुवत पढ़ती है bladder stones की भी लगबग 8-10 mm से अगर size ज़्यादा है तो आपको operation की ज़रुवत पढ़ने वाली है इसमें operation मतलब में laser operation की या दूर्बीन से किया जाने वाले operation की बात कर रहा हूँ दूसरा जो important part है जिसमें operation या laser endoscopy operation का ज़रुवत पढ़ता है वो है अगर stone की वज़े से आपको कुछ complications हो रहे हैं जैसे के कुछ patients को stone की वज़े से infection होता है, कुछ patients का fever आ रहा है उनके white blood cell count बढ़ रहा है या kidney के काम पे असर पढ़ रहा है तो इनको absolute ज़रुवत है इनके ये ऐसे set of patient है जिनमें हम लोग बिल्कुल रूप नहीं सकते और kidney stone की operation या kidney stone की treatment कराना तुरंत या urgent ज़रूरी हो जाता है तो ये एक emergency reason है जिसके वज़े से आपको kidney stone का treatment करवाना ज़रूरी है तीसरा पार्ट है अगर आपके stone छोटे है और आप कुछ समय तक जैसे 15-20 days तक उसके लिए treatment ले रहे हैं दवाई से ज़्यादा water intake रख रहे हैं लेकिन आपका kidney stone का location चेंज नहीं हो रहा है कुछ favorable situation नहीं बन रही है kidney stone वैसे ही है तो अगर ultrasound या CT scan में अगर stone वही है kidney की सूजन बढ़ रही है तो आपको kidney stone के operation की ज़रूरत पढ़ने वाली है आने वाले वीडियो में हम kidney stone के types उसके operation और क्या सावधानी बरतना चाहिए इसके बारे में information लेंगे Please like, share and subscribe to our channel Thank you Thank you